इस बार आयोधिया की तिवाली खास है क्योंकि इस बार पीम मोदी राम की नगरी में छोटी दिवाली के दिन ही मौजूद रहेंगे आयोधिया के घाटों पर रिकॉर्ड 17 लाख दिये जलानी की तैयारी है इनमें करीब सवा लाख गोबर से बने दिये भी चामिल है सर्यूगाट पर आतिश बाजी देखेंगे पीम मोदी तो राम की पहले पर लेजर शोके गवाबी बनेंगे पीम दिपोटसव के दोरान राम लीला की जांकियां दिखेंगी आयोधिया में रामायन की थीम पर कुल 35 द्वार बनकर तयार हो गए है और इसी उपलक्ष को देखने के लिए इसी माउटसव को देखने के लिए खुद प्रधान मंतरी जा रहे है यह लगतार 6 साल है जब दिपोटसव मनाने के तैयारी है लेकिन चोटी दीवाली के दिन 23 तारिक के दिन प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी, राम की नगरी आयोध्या में रहेंगे और इसके लिए पूरे आयोध्या को दुलहन की तरह सजा दिया है जिसके तस्वीरे इस वक्त आप देख रहे हैं सत्र लाक दिये चलाने की तैयारी हैं लेजर शो, इसके अलावा होलोग्राफिक शो, तमाम तरह के अलग-अलग जाकियों की विवस्ता की गई है जिसे कि दुनिया भर में आयोध्या को एक नई सांस्टूटिक पहचान दिलाई जा सके दुनिया भर में लोग आयोध्या को राम की नगरी और राम राजी के तोर पर जाने इसलिए एक बड़ा उत्सव मनाने की तयारी है